अगर आपको रोमांचक रास्तों से गुजरने का शौक है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे रेल मार्गों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां हर पल मौत का खतरा बना हुआ रहता है। ये रेल मार्ग दुनिया के सबसे खतरनाक रेल मार्ग माने जाते हैं। खतरनाक होने के साथ साथ ये रेल मार्ग बेहद शानदार भी कहे जाते हैं। कुल मिलाकर इनके बारे में कहा जा सकता है कि यहाँ चलना मतलब जन्नत और जहन्नुम का मज़ा एक साथ लेने के समान है। आर्गो गेडे रेलमार्ग, जकार्ता, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता से बैंडंग के बीच सफ़र करने पर रेलगाड़ी एक बेहद ऊंचे और ख़तरनाक पुल से गुजरती है, जिसे आर्गो गेडे रेलमार्ग कहा जाता है। इस पुल के दोनों तरफ बाड़े नहीं हैं, जिससे यह और भी भयावह लगता है। यही वजह है कि इस पुल से गाड़ी गुजरते ही यात्रियों की सांसें अटक जाती है। डर के मारे तो कुछ यात्रियों की चीख तक निकल जाती है। हालांकि इस डर के अलावा पुल के नीचे अगर देखें तो काफ़ी शानदार नज़ारा दिखता है। The death railway, Kanchanaburi, Thailand. इस रेल मार्ग का नाम है द डेथ railway, जो म्यांमार की सीमा से सटे थाईलैंड के कंचनबुरी प्रांत में है। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जब इस रेल मार्ग को जापानियों ने बनाया, तब सैकड़ों अंग्रेज और ब्रिटिश युद्ध कैदियों की जान इसके निर्माण के दौरान चली गई थी। यह रेल मार्ग नदी के किनारे किनारे हरे भरे और घने जंगलों से होकर गुजरता है, जिससे यात्रियों को बहुत ही शानदार नज़ारों का दीदार होता है। आसो मियामी रेल मार्ग, जापान। जापान का आसो मियामी रेल मार्ग ऐसे इलाकों से गुजरता है जहां जिंदा ज्वालामुखियों की भरमार है। यह रेलवे को भी नहीं पता होता है कि कब और कहां विस्फोट हो जाए। यहाँ ट्रेन से गुजरते वक्त ज्वालामुखी के लावा से तबाह हुए पेड़ भी दिखाई देते हैं। नारिज डेल डियाब्लो रेल मार्ग, इक्वाडोर। इक्वाडोर में स्थित इस रेल मार्ग को डेविल्स नोज यानी शैतान का नाक भी कहा जाता है। यह रेल मार्ग पहाड़ों पर 9000 फुट की ऊंचाई पर गुजरता है। इसे दुनिया के सबसे खतरनाक रेल मार्गों में शामिल किया गया है। कुरांदा स्केनिक रेल मार्ग, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के कुरांदा स्केनिक रेल मार्ग से गुजरने पर लोगों की सांसें अटक जाती है।
रेलगाड़ी यहाँ बैरन जॉर्ज नेशनल पार्क में आने वाले शानदार जंगलों से गुजरती है। इस मार्ग में कई झरने मिलते हैं जो कभी-कभी पूरी ट्रेन को भिगो देते हैं। यह रेल मार्ग उत्तरी क्वींसलैंड स्थित दुनिया के हेरिटेज वर्षावनों से गुजरता है। ट्रेन ए लास न्यूब्स रेल मार्ग अर्जेंटीना। अर्जेंटीना के ट्रेन ए लास न्यूबस रेल मार्ग को पूरे करने में 27 साल लग गए थे। यह दुनिया का सबसे खतरनाक रेल मार्ग में से एक है। इस रेल मार्ग में ट्रेन इतनी ऊंचाई से गुजरती है जहां पर बादल भी नीचे नजर आते हैं। इस मार्ग में 21 सुरंगें और 13 एक समान ऊंचे पुल पड़ते हैं। चेन्नई रामेश्वरम रेल मार्ग भारत। भारत का चेन्नई रामेश्वरम रेल मार्ग दो किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबा है। समुद्र में बने इस पुल का निर्माण साल 1914 में शुरू हुआ था। इस पुल से गुजरने पर आपको कुछ देर के लिए कहीं भी ज़मीन नज़र नहीं आएगी, सिर्फ और सिर्फ समुद्र का पानी ही नज़र आएगा। यह रेल मार्ग दिखने में जितना सुंदर है उतना ही खतरनाक भी है। और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।